Hello students, कैसे हैं आप? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की worksheet. आज की worksheet आपकी worksheet no 137 Hindi की worksheet है ये, कक्षा दूसरी, दिनांक है 20 दिसंबर, पाठ्यपुस्तक रिमझिम से ली गई है, पुनरावृत्ति कार्यपत्रिका है। यहाँ पे आपको अपना नाम और यहाँ पे आपको अपने टीचर का नाम लिखना है। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, हम जानते हैं कि आप कार्यपत्रिकाओं का अभ्यास बहुत मन लगाकर करते हैं, तो आइए कुछ नया सीखने से पहले बीते दो हफ्तों के कार्यपत्रिका को एक बार दोहरा लेते हैं। तो बीते दो हफ्तों में जो भी हमने पढ़ा था उसको एक बार दोहराएंगे। नीचे दिए गए शब्दों को बोलकर पढ़िए और तुकांत शब्द पर ठीक का मतलब टिक का निशान लगाइए। तो लाल, काला, गीले सीले, अंदर बाहर, कपड़े बर्तन। तो बच्चों तुकांत शब्द जो है गीले सीले, ठीक है। तुकांत शब्द क्या होता है, जिसके लास्ट में, लास्ट की जो आवाज़ होती है वो मैच करती है। तो गीले सीले मतलब ले और ले, ठीक है। अब आगे चलते हैं सेकंड क्वेश्चन। दिए गए शब्दों को बोलकर पढ़िए, इनमें से इनमें एक अलग शब्द है, उस शब्द को पहचान कर खाली जगह में लिखिए। कोयल, गाय, चिड़िया, बुलबुल। तो देखिए बच्चों, कोयल, चिड़िया और बुलबुल ये क्या है, तीनों पक्षियां हैं, लेकिन गाय क्या है, एक जानवर है। तो क्या यहाँ पे क्या आ जाएगा, गाय। कविता में उचित, कविता में पंक्तियों को, पंक्तियों को दिए गए विकल्पों में से सही उचित विकल्प चुनकर पूरा कीजिए। कवि, कविता में आसमान से डैश को बुलाया गया, चांद को, तारे को, इंद्रधनुष को और इंद्रधनुष को। तो कविता में जो है आसमान से किसको बुलाया गया था, तो फिर यहाँ पे आएगा बच्चों सूरज को, ठीक है। जमकर बैठा यहाँ डैश are पार नहीं दिखता, तो यहाँ पे कुहासा, ठीक है। कौन बैठा है, कुहासा, जिससे कि हमें आर पार नहीं दिखता। कुहासा मतलब होता है धुआं, जैसे कि सर्दियों के मौसम में वो होता है ना, धु-, धुआं सा होता है। हम डैश के मौसम में गर्म कपड़े पहनते हैं तथा आग तापते हैं। किस मौसम में बच्चों, सर्दी के मौसम में, ठीक है। अब आगे चलते हैं, यहाँ पे देखिए निशान दिया गया है, यहाँ पे बस आपको निशान लगाना है। सर्दी का मौसम, इस वाले मौसम में हम गर्म कपड़े पहनते हैं और आग तापते हैं। अब आगे देखिए कि अभिभावकों के लिए क्या सुझाव दिया गया है। बच्चों को बताइए कि कूड़ा हमेशा कूड़ेदान में ही डालना चाहिए। अपने आसपास साफ सफाई रखने से बीमारियां हमेशा हमसे जो है दूर रहती हैं। तो बच्चों ये थी आपकी आज की worksheet. अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलता है बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।